नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल एजुकेशन में। आज हम लोग इस वीडियो में computer_knowledge AIO अर्थात कंप्यूटर ज्ञान ऑल इन वन का दूसरा लेक्चर देखेंगे। इसमें हम लोग कंप्यूटर का इतिहास एवं कंप्यूटर का पीढ़ी को समझेंगे। इस वीडियो में CG Vyapam द्वारा जितने भी प्रीवियस ईयर में जो कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं उसका पूरा सिलेबस को ध्यान में रखते हुए हम लोग सभी टॉपिक को कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा यह लेक्चर। कंप्यूटर के विकास का इतिहास चीन से आरंभ होता है, जहां सबसे पहले एक चीनी वैज्ञानिक ने अबेकस नामक गणना यंत्र बनाया था। यह यंत्र 1450 ईसा पूर्व में बनाया गया था, जिसमें एक तार में मनके गूंथकर गणना को सरल बनाने का प्रयास किया गया था। यह गणना यंत्र ठीक उसी प्रकार था जिस प्रकार आंगनवाड़ी में बच्चों को खेल-खेल में सिखाने के लिए एक तार के अंदर मोती जैसे छोटे-छोटे जो बॉल है या फिर जो मोती है उसको पिरो करके गणना कराया जाता है। दूसरा गणना यंत्र स्कॉटलैंड के गणितज्ञ जॉन नेपियर ने बनाया था, जिसको नेपियर की हड्डी या फिर नेपियर बोन भी कहा जाता है। इसमें उन्होंने ग्राफिक्स का प्रयोग किया था। उसके बाद फ्रांस के एक वैज्ञानिक पास्कल ने पास्कलाइन नामक एक यंत्र बनाया, जिसमें जोड़ना तथा घटाना ही संभव हो पाया। यह खोज उन्होंने 1642 में किया। उसके बाद डिफरेंस इंजन नामक एक गणना यंत्र, जिसका आविष्कार 1822 में ब्रिटेन के वैज्ञानिक चार्ल्स बैबेज ने किया था। इस गणना यंत्र में बीजगणित गणित का उपयोग किया गया था, जिसमें सभी गणिताएं गणितीय संक्रियाएं संभव हो पाया। चार्ल्स बैबेज को ही कंप्यूटर का पितामह या फिर जनक भी कहा जाता है। डिफरेंस इंजन के आविष्कार के कुछ वर्षों बाद ही ब्रिटेन के वैज्ञानिक चार्ल्स बैबेज ने 1837 में एनालिटिकल इंजन का भी आविष्कार किया, जिसमें भी सारी गणिताएं गणितीय संक्रियाएं संभव हो पाया। आगे चलकर एनिएक नामक सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का विकास हुआ, जिसको वैज्ञानिक जे पी एकर्ट एवं जॉन मौचली ने बनाया था। उसके बाद क्रमशः एडजैक, एडवैक, यूनिवैक जैसे कंप्यूटर धीरे-धीरे आए और आधुनिक कंप्यूटर का सफ़र स्टार्ट हुआ।
अध्ययन की दृष्टि से कंप्यूटर को पांच पीढ़ी में बांटा गया है। सबसे पहला जो कंप्यूटर का प्रथम पीढ़ी है उसको 1946 से उन्नीस सौ उनसठ के बीच माना जाता है। किसी किसी किताबों में यह जो वर्ष है वह 1940 भी दिया हुआ है, लेकिन हम लोग यहाँ 1946 से उन्नीस सौ उनसठ तक मानेंगे। इस पीढ़ी का कंप्यूटर बहुत बड़ा, खर्चीला और अधिक ऊर्जा खपत करने वाला होता था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में स्टोरेज के लिए पंच कार्ड का उपयोग किया जाता था। साथ ही इसमें निर्वात नली, जिसको वैक्यूम ट्यूब भी कहा जाता है, का उपयोग किया जाता था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रोग्रामिंग के लिए निम्न स्तरीय भाषा का प्रयोग किया जाता था। इस पीढ़ी में असेंबली भाषा का विकास डॉक्टर ग्रेस हॉपर द्वारा किया गया। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का उदाहरण है मार्क जीरो वन, एनिएक, यूनिवेक, एडीवेक आदि। अध्ययन की दृष्टि से उन्नीस सौ उनसठ से 1965 के बीच जितने भी कंप्यूटर विकसित हुए उनको द्वितीयक पीढ़ी का कंप्यूटर कहा जाता है। द्वितीयक पीढ़ी के कंप्यूटरों में निर्वात नली की जगह ट्रांजिस्टर का उपयोग किया जाने लगा, जो कि निर्वात नली से ज़्यादा एफिशिएंट था और कम खर्चीला था। उसके बाद पंच कार्ड की जगह चुंबकीय भंडारण उपकरणों का उपयोग किया जाने लगा, जिससे भंडारण क्षमता में वृद्धि हुई। इस पीढ़ी से व्यवसाय तथा उद्योग में कंप्यूटर का उपयोग आरंभ हुआ। द्वितीयक पीढ़ी के कंप्यूटरों में कोबोल और फोरट्रैन नामक उच्च स्तरीय भाषा का प्रयोग किया जाता था। द्वितीयक पीढ़ी के कंप्यूटर I B M one four zero one और पी डी पी एट आदि है। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ता गया, 1965 से 1975 के बीच जितने भी कंप्यूटर का विकास हुआ उनको तृतीयक पीढ़ी का कंप्यूटर कहा जाने लगा। इसमें ट्रांजिस्टर की जगह आईसी अर्थात इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग किया जाता था, जिसमें एक छोटे से आईसी के अंदर ही बहुत सारे कैपेसिटर, इंडक्टर आदि मौजूद होते थे। तृतीयक पीढ़ी के कंप्यूटर में स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन और मीडियम स्केल इंटीग्रेशन का उपयोग आरंभ हुआ। तृतीयक पीढ़ी में चुंबकीय भंडारण क्षमता में वृद्धि हुआ क्योंकि रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम का उपयोग आरंभ हुआ।
उच्च स्तरीय भाषा पास्कल एवं बेसिक का विकास हुआ। तृतीयक पीढ़ी के कंप्यूटर का उदाहरण है IBM 360 और B six five double zero आदि। अब हम लोग देखते हैं चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर। 1975 से उन्नीस सौ नवासी के बीच जितने भी कंप्यूटर का विकास हुआ उनको चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर कहा जाता है। इस पीढ़ी में लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और very large scale integration technology का उपयोग किया जाने लगा। साथ ही माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग भी चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में ही आरंभ हुआ। चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में उपयोग होने वाले माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार एम ई हॉफ ने 1971 में किया था, जिसके आविष्कार से पर्सनल कंप्यूटर का विकास हुआ। चतुर्थ पीढ़ी में चुंबकीय भंडारण की जगह अर्धचालक मेमोरी का उपयोग किया जाने लगा, जिसमें अर्धचालक युक्ति सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता था। चतुर्थ पीढ़ी में वाइड एरिया नेटवर्क और लोकल एरिया नेटवर्क जैसे कंप्यूटर नेटवर्क का आरंभ हुआ, जिसमें एक साथ बहुत सारे कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं। उच्च स्तरीय भाषा सी का विकास चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया। इसी पीढ़ी में M S DOS, M S Windows और एप्पल आई ओ एस जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम का विकास हुआ। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जी यू आई का विकास हुआ। चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर का उदाहरण Intel four double zero four chip आदि है। उन्नीस सौ नवासी से अब तक जितने भी कंप्यूटर का विकास हुआ था और जो हो रहा है उसको पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर कहा जाता है। इसमें अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन के विकास से करोड़ों इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को एक ही जगह लगाया जा सकता है। पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर में ही इंटरनेट, ई ईमेल, डब्ल्यू डब्ल्यू आदि का विकास हुआ। डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर आने से ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का विकास हुआ, जिसको कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी कहा जाता है। इसका अच्छा उदाहरण रोबोट है। पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर में उच्च स्तरीय भाषा C plus plus, Java, Python आदि का विकास हुआ। इसमें मैग्नेटिक बबल मेमोरी का विकास हुआ, जिनमें जिससे भंडारण क्षमता में वृद्धि हुआ।
अब हम लोग कंप्यूटर का वर्गीकरण देखेंगे। सबसे पहले आकार के आधार पर कंप्यूटर का वर्गीकरण करते हैं। इसके अनुसार कंप्यूटर चार प्रकार का होता है। सबसे पहला है माइक्रो कंप्यूटर। इसके उदाहरण हैं टैबलेट, और आजकल हम लोग जो स्मार्टफोन यूज करते हैं वो भी माइक्रो कंप्यूटर का ही उदाहरण है। दूसरा है मिनी कंप्यूटर, तीसरा है मेन फ्रेम कंप्यूटर और चौथा है सुपर कंप्यूटर। उद्देश्य के आधार पर कंप्यूटर दो प्रकार के होते हैं। सामान्य अनुप्रयोग कंप्यूटर। सामान्य अनुप्रयोग कंप्यूटर का उपयोग हम लोग सामान्यतः ऑफिस में या फिर कॉलेजों में या फिर पढ़ाई के लिए करते हैं। और दूसरा होता है महत्वपूर्ण अनुप्रयोग कंप्यूटर। ये कंप्यूटर स्पेशल पर्पस के लिए होते हैं, जैसे भूकंप का ज्ञान, मौसम विज्ञान, अनुसंधान केंद्र आदि में महत्वपूर्ण अनुप्रयोग कंप्यूटर का उपयोग करते हैं। अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर तीन प्रकार का होता है, एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर के माध्यम से हम लोग एनालॉग सिग्नल को एनालाइज कर सकते हैं और दूसरा जो डिजिटल कंप्यूटर है उसमें डिजिटल सिग्नल को एनालाइज कर सकते हैं। और तीसरा कंप्यूटर हाइब्रिड कंप्यूटर है जिसमें एनालॉग एवं डिजिटल दोनों प्रकार के सिग्नल को आसानी से एनालाइज कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों फॉर वाचिंग। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। साथ ही हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के आप गणित, हिंदी, सामान्य ज्ञान, छत्तीसगढ़ आदि विषय का ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वाचिंग। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।